वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं।
Hello everyone, welcome to study for civil services.
ध्यान।
मैं हूँ शशांक लखेरा और इंडिया जो है फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गया है दुनिया की। जी हाँ, ब्रिटेन को भारत ने जो है पीछे छोड़ दिया और ये देखो पहली बार नहीं है, 2019 में भी भारत ने जो है इंग्लैंड को पीछे कर दिया था, ब्रिटेन को पीछे कर दिया था और अब भारत के सामने सिर्फ चार इकोनॉमीज जो है आपको देखने को मिलेगी। चार देश जो है भारत से आगे हैं। और देखो ये सब एक ऐसे टाइम पे हो रहा है जब already IMF international monetary fund ने यहाँ पे ये कह दिया है कि ग्लोबल इकोनॉमी जो है हमको शार्पली स्लोइंग होती हुई नजर आ रही है। मतलब पूरी ग्लोबल इकोनॉमी जो है एक तरफ रिसेशन में आपको जाती हुई नजर आएगी। क्यों? क्योंकि एक तरफ तो रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है, इसकी वजह से एनर्जी की प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं, फूड प्राइसेस भी आपको बहुत ज़्यादा हाई देखने को मिलेगी, सप्लाई और डिमांड की जो पूरी तरीके से चीज़ें हैं वो आपको जो है डामाडोल देखने को मिलेगी। मतलब जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई हो नहीं पा रही, इसकी वजह से इम्बैलेंस हमको दुनिया भर में देखने को मिल रहा है और, और इससे दुनिया भर की इकोनॉमीज को काफ़ी मेजर प्रॉब्लम झेलनी पड़ रही है। एनर्जी का क्राइसिस है, आप देख रहे होगे कहीं पे जो है एनर्जी की बहुत ज़्यादा समस्या है, हमारे यहाँ कोल की भी जो है शॉर्टेज हो गई थी। इसके साथ साथ अगर आप देखोगे तो खासकर वेस्टर्न कंट्रीज में, यूरोप में आपको मेजर जो है गैस की, इसके साथ साथ जो पेट्रोलियम है उसकी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। ना अब इसी टाइम पे इंडिया की जो इकोनॉमी है वो फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गई है। ये आप द हिंदू का आर्टिकल पढ़ सकते हो, India overtake UK to become fifth largest economy in the world. तो अब दुनिया में पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत होगी। पहले छठवें नंबर पे थी, अब जो है ये पाँचवें नंबर पे आ चुकी है। इस पे और भी आर्टिकल है, न्यूज 18 का आर्टिकल है, India became fifth largest economy in the world, beats UK to seal spot. Basically देखो यहाँ पे हुआ क्या है, किस तरीके से इंडिया ने जो है यूके को सरपास किया है। और देखो जैसे इंडिया की इकोनॉमी ने यूके को पीछे कर दिया ना, तो उदय कोटक ने यहाँ पे ट्वीट करी। उदय कोटक ने यहाँ पे यह कहा कि यह भारत के लिए बहुत ही प्राउड मूवमेंट है। किस तरीके से जिस देश ने हम पे जो है राज किया है, हम इसकी कॉलोनियल रूल रहे हैं, मतलब इंग्लैंड के अंडर में हम रहे हैं, अब हम जो है इंग्लैंड को पीछे कर चुके हैं और हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गए हैं। इंडिया, अगर आप इंडिया और यूके का कंपैरिजन करोगे तो इंडिया की करीब 3.5 ट्रिलियन डॉलर देखने को मिलेगी। वहीं अगर हम यूके की बात करते हैं तो यूके की करीब 3.2 ट्रिलियन डॉलर आपको देखने को मिलेगी। लेकिन देखो फिर भी भले ही हमारी इकोनॉमी यूके को सरपास कर गई है, लेकिन अगर आप यहाँ पे पर कैपिटा जीडीपी देखोगे ना तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि भाई 2500 डॉलर जो है ये पर कैपिटा इनकम हमारी है। इसके साथ साथ अगर हम इंग्लैंड में देखते हैं, ब्रिटेन में देखते हैं, तो ये आपको 47,000 जो है पर कैपिटा देखने को मिलेगी। तो अभी भी अगर आप देखोगे तो पर कैपिटा इनकम के मामले में हम जो है यूके से काफ़ी पीछे हैं, लेकिन देखो फिर भी हमने जो है यूके को पीछे यहाँ पे कर दिया है। हाँ, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं पूछूँगा आपसे एक सवाल कि आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे लोकेटेड है, किस सिटी में है? ऑप्शन है न्यूयॉर्क, Washington DC, Dublin, Munich. तो सही उत्तर जो है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। इसके अलावा आईएमएफ के बारे में जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है वो भी जो है आप कमेंट बॉक्स में पुट कर सकते हो। तो मैं चाहता हूं कि आप यहाँ पे जीडीपी को समझ लो कि जीडीपी आखिरकार होता क्या है। देखो जीडीपी का फुल फॉर्म होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। ये एक मॉनेटरी मेजर होता है। देखो जितने भी सर्विसेज गुड्स हैं जो भी हम अपने देश में प्रोड्यूस करते हैं, जो भी सर्विसेज हम दुनिया भर को देते हैं, इन सब का जो है एक सम टोटल किया जाता है। मतलब एक फिक्स्ड टाइम पे कितनी सर्विसेज यहाँ पे दी गई, कितने गुड्स जो है प्रोड्यूस किए गए, इन सब का एक सम किया जाता है, मतलब सबको प्लस किया जाता है और फिर ओवरऑल वैल्यू यहाँ पे निकाली जाती है कि हाँ भाई एक साल में हमने जो है इतना यहाँ पे ट्रेड किया है और पिछले साल के कंपैरिजन में हमारी जीडीपी जो है इतनी यहाँ पे ग्रो हुई है, इतने परसेंट का जो मुनाफा है वो हमने कमाया है। तो इसी को जो है यहाँ पे कहा जाता है जीडीपी। और देखो सब देश जो है अपना अपना जीडीपी डेटा यहाँ पे रिलीज करते हैं, जैसे हाल ही में भारत ने भी यहाँ पे कहा था। लेकिन अब अगर हम वर्ल्ड की टॉप इकोनॉमीज देखते हैं तो सबसे पहले आपको अमेरिका देखने को मिलेगा। अमेरिका की इकोनॉमी है 22.79 ट्रिलियन डॉलर की, आप समझ रहे हो, ये बहुत बड़ा अमाउंट होता है। फिर है चाइना, चाइना की जो इकोनॉमी है वो है 16.70 ट्रिलियन डॉलर की। वहीं अगर हम बात करें जापान की, जापान की इकोनॉमी है 5.50 ट्रिलियन डॉलर की। जर्मनी की है 4.25 डॉलर की। वहीं भारत की अगर हम बात करें तो भारत की आपको लगभग जो है 3.20 ट्रिलियन डॉलर जो है देखने को मिलेगी, जो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा अमाउंट है। लेकिन देखो आप सोच के देखो जर्मनी कितनी बड़ी इकोनॉमी है, जापान कितनी बड़ी इकोनॉमी है। जापान एक ऐसा देश है जो कि हमेशा यहाँ पे भूकंप आते रहते हैं, सुनामी आती रहती है, उसके बाद भी ये अपने आप को रिडेवलप कर लेते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको याद होगा कि 45 में किस तरीके से हिरोशिमा और नागासाकी पे जो है एटम बम गिराए गए थे, उसके बाद भी आप जापान को देखो, जापान ने अपने आप को वापस जो है रिकंस्ट्रक्ट किया और आज के समय जापान की जो मेजर कंपनीज हैं उनका मार्केट आपको दुनिया भर में बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। ना देखो अब अगर हम बात करें भारत की तो सेकेंड टाइम ऐसा हुआ है कि भारत ने यूके को जो है पीछा कर दिया है इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी। 2019 में भी ऐसा कुछ हुआ था जब भारत ने इंग्लैंड को जो है पीछे कर दिया था। ना देखो अगर हम यहाँ पे रिकॉर्ड देखते हैं तो अप्रैल और जून का क्वार्टर अगर आप देखोगे तो इस पे हमको रिकॉर्ड बीटिंग एक्सपांशन देखने को मिल रहा है। मतलब जो हमारी इकोनॉमी है वो एकदम से यहाँ पे बढ़ गई और इंडिया की इकोनॉमी ने जो है यूके को सरपास कर दिया। अब यूके की इकोनॉमी जो है छठवें नंबर पे आ गई है और भारत की इकोनॉमी जो है आपको फिफ्थ नंबर पे देखने को मिलेगी। ना अगर हम भारत की indianeconomy की अगर हम साइज की बात करें तो यहाँ पे नॉमिनल कैश आप देखोगे तो हमारा कितना 854.7 बिलियन डॉलर, ठीक है। और ये हम जो है मार्च की यहाँ पे बात कर रहे हैं। वहीं अगर हम यूके का देखते हैं तो यूके का आपको देखने को मिलेगा 814 बिलियन डॉलर। तो भारत का जो नॉमिनल कैश है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। और देखो ये जो है चेंज यहाँ पे होता रहता है, क्यों? क्योंकि जब यहाँ पे डॉलर एक्सचेंज होते हैं ना तो उससे जो है थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है। और जो रिसेंटली डेटा यहाँ पे रिलीज किया गया वो ये बताता है कि भारत की जो इकोनॉमी है वो ग्रो हुई है 13.5% से इस साल और जो नॉमिनल ग्रोथ है वो हमारी है 7%। तो देखो आज के समय अगर हम देखते हैं तो दुनिया भर में इंडिया की जो इकोनॉमी है वो आपको बढ़ती हुई नजर आएगी। इनफैक्ट कई सारी रिपोर्ट्स तो यहाँ पे ये भी कहती हैं कि 2000 तक भारत की जो इकोनॉमी है वो थर्ड नंबर पे आ जाएगी, मतलब अमेरिका चाइना के बाद सिर्फ जो है भारत आपको देखने को मिलेगा। और देखो जिस तरीके के हमारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं ना, अब देखो made in India, make in India जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं इसके अंडर में हमने कई सारे डेवलपमेंट जो है खुद करे। हाल ही में जो है आईएनएस विक्रांत जो भारत ने खुद ही यहाँ पे डेवलप किया। देखो पहले अगर आप देखोगे ना, बहुत पहले की अगर मैं बात करूं तो इंडिया में कोई भी कैपेबिलिटीज नहीं थी। इनफैक्ट भारत को जो है कई सारे देश यहाँ पे टेक्नोलॉजी भी नहीं देते थे, लेकिन फिर भी भारत ने जो है सब खुद यहाँ पे डेवलप किया। आप देख लो इसरो में पीएसएलवी रॉकेट हो गया, जीएसएलवी रॉकेट हो गया, तो ये सब हमने खुद जो है डेवलप किए हैं। इसके अलावा अगर हम डिफेंस सेक्टर की बात करें तो बोफोर्स जो आर्टिलरी सिस्टम है वो हमने डेवलप किया, पिनाका जो मिसाइल है वो हमने डेवलप किया, अग्नि मिसाइल्स जो एक बहुत ही बड़ी सीरीज है मिसाइल्स की, वो सब हमने खुद जो है यहाँ पे डेवलप करे हैं। इसके अलावा आप और भी सेक्टर्स में देखोगे, आप कंप्यूटर्स के सेक्टर में देख लो, आप टेक्नोलॉजी के सेक्टर में देख लो, और मेनली रिन्यूएबल एनर्जी में देखो, आज के समय सबसे इंपॉर्टेंट है रिन्यूएबल एनर्जी। इनफैक्ट जो इंडियन कंपनीज है वो आज के समय बिल्कुल यहाँ पे इलेक्ट्रिक जो कार है उनकी तरफ यहाँ पे शिफ्ट कर रही हैं और एक मेजर शिफ्ट आपको देखने को मिलेगा। तो आने वाले समय में इंडिया की इकोनॉमी जो है बिल्कुल आपको टॉप थ्री में देखने को मिलेगी। ऐसा डेटा यहाँ पे कहा जाता है कि 2030 तक भारत की इकोनॉमी जो है कई सारे देशों को यहाँ पे पीछे कर देगी। तो एटलास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये तंत्र वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।